हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X100 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम को आप solve कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन में कभी भी वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना है क्या। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का इंटरनेट का रिचार्ज जो आप करवाते हैं ना उसे आपको चेक करना है, कहीं वो खत्म तो नहीं हो गया। कई बार ऐसा होता है फोन का इंटरनेट का रिचार्ज खत्म हो जाता है, जिसके कारण भी फोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम आती है, ठीक है। और ये भी आपको चेक करना है कि कभी भी आप किसी को वीडियो कॉलिंग करते हैं या फिर वीडियो कॉलिंग रिसीव करते हैं तो आपके मोबाइल फोन का जो इंटरनेट होता है ये चालू रहना चाहिए, ठीक है। और जिस अदर पर्सन के पास आप वीडियो कॉलिंग कर रहे हैं ना या उसकी वीडियो कॉलिंग रिसीव कर रहे हैं तो उनका भी जो है इंटरनेट चालू रहना चाहिए और उनका भी इंटरनेट का रिचार्ज होना चाहिए, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन की ना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है फोन की नेटवर्क सेटिंग ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण फोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम आती है। तो फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना ये रीसेट ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। आपको इस पेज में रीसेट ऑप्शन की सेटिंग टैप करनी है। इसके अंदर आपको ये सबसे ऊपर reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। तो ये जो तीन सेटिंग आप देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड ये रीसेट सेटिंग का ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे अपने मोबाइल फोन का स्क्रीन लॉक एंटर करना है, ठीक है। इसके बाद आपको इसे राइट क्लिक करना है। आपको नेक्स्ट पेज में दोबारा से रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम solve हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक, तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन हो जाएगा, ये वाला। इस पेज पर आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो solve हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन की ना एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है। मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है नेटवर्क एंड इंटरनेट का, इसे टैप करना है, ठीक है। इसके अंदर आपको है ना SIM card and mobile network पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको अपने फोन की सिम सेलेक्ट करनी है, ठीक है। इसके अगले पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करना है। इसका अगला पेज एपीएन का होता है, ठीक है। एपीएन के इस पेज में सबसे ऊपर ये थ्री डॉट का ऑप्शन आपको टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट का ये ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाता है रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से आपको ना मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम solve हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर का फोन में अपडेट आ जाता है, हमें कई बार पता नहीं लगता है, तो इससे हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लग जाती है। तो फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम आपको लिखना है, ठीक है। सिस्टम लिखेंगे ना, नीचे आपको नीचे ऑप्शन हो जाता है सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम जो है वो solve हो जाएगी, ठीक है ना।